Hello everyone, this is Shaneela and I welcome to my YouTube channel Study Edushino. कैसे हैं आप सभी लोग? आज हम लोग पढ़ेंगे ईरानी शैली। इससे पहले हम लोगों ने Dakkhini shaili कंप्लीट की थी, ठीक है। आज का जो टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। क्यों? क्योंकि UpTgt में UpTgt में इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था। जो जो क्वेश्चन पूछा गया था वो आज भी विवादित क्वेश्चन है, कोर्ट में पड़ा हुआ, उसका आंसर अभी तक नहीं पता चल पाया है, ठीक है। तो आज आपको उस क्वेश्चन का आंसर आपको इस वीडियो में मिल जाएगा, बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये जो टॉपिक है बहुत लंबा टॉपिक नहीं, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। अगर आप वाकई में एक सीट लेना चाहते हैं तो आप अभी से अपनी प्रेपरेशन को स्टार्ट कर दीजिए। नोटिफिकेशन का वेट बिल्कुल ना करें। डिटेल क्लासेस यानी कि डिस्क्रिप्टिव क्लासेस क्लासेस आपको दी जा रही हैं, डिस्क्रिप्टिव क्लासेस दी जा रही हैं, साथ में आपके ऑब्जेक्टिव क्लासेस भी चैनल पे बहुत सी पड़ी हुई हैं, तो उसको वन बाय वन रिवीजन करना स्टार्ट कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास ईरानी शैली। ओके, नेक्स्ट हम आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्या, आगे की स्लाइड पे चलते हैं, ईरानी शैली देखते हैं। देखिए ईरानी शैली बोले या फारसी शैली बोले या मुस्लिम शैली बोले, ठीक है। तो ईरानी और फारसी ये क्या है आपका एक ही है। ईरान को ही पहले जो है क्या कहते थे, फारस कहते थे, ठीक है। ईरान को ही पहले फारस कहते थे और इसी वजह से वहाँ पर कंफ्यूजन आई थिंक क्रिएट हुआ था, ठीक है। अभी यहाँ पर हम लोग देखेंगे तो ईरानी शैली या फारसी शैली या मुस्लिम शैली, ठीक है, का जन्म कहाँ हुआ था? समरकंद व हेरात में हुआ था। कहाँ हुआ था? एक क्वेश्चन आपका बना, ईरानी शैली का जो जन्म है या स्टार्टिंग है वो कहाँ से हुई थी? तो आपको याद रखना समरकंद, ठीक है, हेरात आपको याद रखना, समरकंद हेरात से हुआ था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पर ईरानी और फारसी में बिल्कुल भी आपको कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसका जो आ, कह सकते हैं संरक्षण या इसको आगे बढ़ाने का काम किसने किया था, तो आपको याद रखना है तैमूर वंश के शासकों ने इसको संरक्षित किया था, यानी कि इसको संरक्षण दिया था, ठीक है। यानी कि तैमूर वंश के शासकों ने इसको आगे बढ़ाया था इनके टाइम में, यानी इन्होंने ही इसका, इनके टाइम में ही इसका उत्कर्ष पीरियड रहा था, ठीक है। बात क्लियर हुई। अगर आपसे पूछा जाएगा कि ईरानी शैली का उत्कर्ष या ईरानी शैली को संरक्षण किसने दिया था, तो तैमूर शासक आपको याद रखने। कौन से? तैमूर शासक आपको याद रखना है। एक एक पॉइंट वाइज में चीजें बताऊंगी किस तरीके से क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है। क्लियर। नेक्स्ट हम बात करते हैं तैमूर का जो पुत्र था शाहरुख, वो क्या था, बहुत ज्यादा कला प्रेमी था और साथ में वो खुद भी क्या है, कवि था, ठीक है। समझ में आया, शाहरुख किसका बेटा था, तैमूर का, ठीक है। और जो खुद क्या है, यानी कि शाहरुख खुद क्या है, एक कला प्रेमी शासक था और साथ में खुद भी क्या है, कवि था। अब जाहिर सी बात है जब शाहरुख खुद जो है कला प्रेमी है, कला को मानने वाला है, कला को पसंद करने वाला, तो जाहिर सी बात है उसके शासन में कला कला को बढ़ाने के लिए क्या है, कलाकार को बुलाया जाएगा। तो इसी वजह से उसके दरबार में, यानी कि उसने अपने दरबार में कवियों व चित्रकारों को आश्रय प्रदान किया, ठीक है। इसके दरबार में कवियों को भी बुलाया गया, ठीक है, कवियों को भी आश्रय प्रदान किया और साथ में चित्रकारों को भी आश्रय प्रदान किया गया। किसके काल में? शाहरुख के काल में। क्यों? क्योंकि जाहिर सी बात, जिसको जो चीज़ें पसंद होती हैं वो उसी को बढ़ावा देता है। तो इसी वजह से इसने कला इसी वजह से इसने चित्रकारों को और प्लस साथ में जो कवियों को अपने जो है दरबार में क्या है आश्रय प्रदान किया, यानी कि उनकी हेल्प की, उनको आश्रय दिया, अपने यहाँ रखा। क्लियर? ओके, नेक्स्ट चलते हैं हम लोग, नेक्स्ट बात करते हैं। देखिए ईरानी चित्रकला में एक तो आपके विहजाद, यानी कि ईरानी चित्रकला में आपको दो जो है मेन कलाकार या चित्रकार याद रखने, एक तो हो जाएंगे विहजाद और दूस-, दूसरे हो जाएंगे शाह मुजफ्फर। ठीक है, शाह मुजफ्फर, दोनों का आपको याद रखना है क्योंकि क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि ये जो आ, मतलब शाह मुजफ्फर है वो किस शैली से रिलेटेड है या किस चित्रकला से रिलेटेड है। ऑप्शन आपका दे देंगे ईरानी शैली, मुगल शैली, राजस्थानी शैली या आपकी Dakkhini shaili. तो बिल्कुल आपको याद रखना शाह मुजफ्फर जो है वो ईरानी शैली या ईरानी चित्रकला या ईरानी कला से रिलेटेड है। विहीजाद भी अगर पूछा जाएगा तो विहीजाद भी आपको याद रखना ये किस कला से रिलेटेड है, तो ये ईरानी कला से रिलेटेड है। ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि विहीजाद जो है ईरानी चित्रकला का मुख्य, ठीक है, यानी कि कह सकते हैं उत्तम, सर्वोत्तम, उत्कृष्ट, ठीक है, उत्कृष्ट क्या कहते हैं, सर्वोत्तम जो है उच्च कोटि का कलाकार था। कौन? विहीजाद। ठीक है, दोनों में से अगर पूछा जाए तो आपका इंपॉर्टेंट कौन सा हो जाएगा? विहीजाद। लेकिन क्वेश्चन आपका कैसे पूछा जा सकता है, शाह मुजफ्फर किस शैली का कलाकार है या चित्रकार है, तो आपको ईरानी शैली। विहीजाद किस कला का, किस शैली का या किस कला का या किस चित्रकला का कलाकार है, तो आपको ईरानी शैली। ठीक है, समझ में ईरानी शैली है चाहे फारसी शैली है, दोनों ही आपको लगा सकते, दोनों ही मतलब सही होगा। ठीक है, ईरानी शैली है या फारसी शैली है, दोनों ही आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अभी मैंने शाहरुख की बात की थी, ये शाहरुख खान वो वाले नहीं, बॉलीवुड वाले शाहरुख खान की मैं बात नहीं कर रही हूँ, ये शाहरुख खान की मैं बात कर रही हूँ जो तैमूर का पुत्र था, उस शाहरुख खान की मैं बात कर रही हूँ। ठीक है, आप शाहरुख खान को मत समझ लीजिएगा, मतलब बॉलीवुड के शाहरुख खान को नहीं समझना है। क्लियर? हाँ, शाहरुख ने क्या किया था, हेरा, हेरात को अपनी राजधानी बनाया। ठीक है, तथा वही कला केंद्र भी स्थापित किया। शाहरुख ने किसको अपनी राजधानी बनाया, तो हेरात को अपनी राजधानी बनाया और वहीं पर क्या है, कला केंद्र भी स्थापित किया। क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि शाहरुख क्या है, कला प्रेमी शासक था, इस वजह से जो है यहाँ पर कला केंद्र भी उसने बनाया। क्लियर बात हुई। आगे हम चलते हैं, एक मिनट पहले इसको हम लोग इरेज कर देते हैं। हम्म, आगे हम बात करते हैं विहीजाद की। देखिए इसमें बहुत ज़्यादा पॉइंट नहीं, अभी हम लोग ओवरऑल भी देखेंगे कि ईरानी शैली की मुख्य विशेषताएं क्या-क्या हैं, यानी कि कौन सी चीज़ें आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से याद करने वाली हैं। ठीक है, जितने भी पॉइंट्स मैंने लिखे हैं वो सारे ही इंपॉर्टेंट हैं। पढ़ना आपको इस तरीके से कि आपको अभी यानी कि वीडियो को देखते ही, क्लास को देखते ही आपको सारी चीज़ें याद होनी चाहिए, आपको बाद में याद करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। इसी टाइम सब कुछ याद करते चलेंगे, इस वजह से मैं थोड़ा सा डिस्कशन के साथ चीज़ें करती हूँ। ठीक है, अब हम बात करते हैं विहीजाद को। अब हाँ, ये भी यहाँ पर याद रखिएगा, यहाँ पर हालांकि आगे आएगा, एक मिनट, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है, जो आपको मैंने अभी बताया यहीं पर सुन लीजिए तो आपको याद रहेगा। मैंने भी आपको बताया शाहरुख ने हेरात को अपनी राजधानी बनाया था और कला केंद्र भी बनाया था, इसी वजह से, ठीक है, इसी हाँ क्या मैंने बताया, हाँ हो गया। फिर यहाँ पर अगर हम बात करें हेरात की बात करें, हेरात, तो हेरात यहाँ पर याद रखना है आपको बहुत अच्छे से कि हेरात पूछा जाए कि क्या कहते हैं, मतलब जन्मदाता कौन है, हेरात शैली के जन्मदाता कौन है, तो आप क्या बताएंगे, जल्दी से बताइए। हेरात शैली के जन्मदाता के रूप में या जनक के रूप में किसे जाना जाता है, तो विहजाद को जाना जाता है। विहजाद यहाँ पर आया है तो साथ में यहाँ पर मैं बता दूं जिसमें कि आपको याद रहे, क्लियर, हालांकि आगे मैं डिस्कस करूंगी, ठीक है। तो हेरात शैली, ठीक है, हेरात शैली के जनक या जन्मदाता किसे कहा जाता है, तो विहजाद को कहा जाता है। क्लियर बात हुई, आगे हम चलते हैं। हम्म हाँ, अब बात करते हैं विहीजाद, क्योंकि मैंने आपको बताया दो यहाँ पर जो आपके कलाकार हैं, एक तो शाहरुख हो जाए, सॉरी, एक तो आपके विहीजाद हो जाएंगे और दूसरे कौन से हो जाएंगे, शाह मुजफ्फर हो जाएंगे, ठीक है, विहीजाद हो जाएंगे, ठीक है, विहजाद हो जाएंगे और दूसरे कौन से हो जाएंगे, शाह मुजफ्फर। तो शाह मुजफ्फर में आपको ज़्यादा चीज़ें लर्न करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको यहाँ पर विहजाद के बारे में चीज़ें लर्न करने की ज़रूरत है। क्लियर, ओके। यहाँ पर देखिए अगर, तो सबसे पहले मैंने बता ही दिया आपको कि ईरानी शैली का उच्च कोटि का जो कलाकार था वो कौन था, विहजाद ही था, ये आपको पता है। इसके अलावा इसे पूर्व का राफेल कहा जाता है। अगर पूछा जाए पूर्व का राफेल किसे कहा जाता है, विहजाद को कहा जाता है, ठीक है। अगर पूछा जाए आपसे पूर्व का राफेल किसे कहा जाता है, वहाँ पर कई आपके कलाकार दिए होंगे और आपको टिक किस पे करना है, विहजाद पे टिक करना है। तो पूर्व का राफेल किसे कहा जाता है, विहजाद को कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट हम बात करें विहजाद सबसे पहले सुल्तान हुसैन बोंगरा का दरबारी चित्रकार था। पहले ये कहाँ था, सुल्तान हुसैन बोंगरा का दरबारी चित्रकार था। बाद में क्या है, बाद में क्या है, ये सुल्तान शाह इस्माइल के संरक्षण में कार्य करने लगा था, ठीक है। तो पहले किसके में काम करता था, तो यहाँ पर पहले आपको याद रखना सुल्तान हुसैन बोंगरा पे काम करता था, सुल्तान हुसैन बोंगरा के दरबारी चित्रकार था। और बाद में कहाँ चला गया था, सुल्तान शाह इस्माइल के संरक्षण में इसने आगे काम किया। क्लियर, दोनों चीज़ याद रखनी है, सारी ही चीज़ें आपको याद रखनी, दोनों चीज़ क्या सारी ही चीज़ें याद रखनी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, कहा जाता है, देखिए आपको मैंने बताया है कि आपने, हाँ हालांकि नहीं, मैंने ऑब्जेक्टिव क्लासेस जब ली थी तब मैंने आपको बताया था कि बाबर के टाइम में जो बाबर ने कौन सी लिखी, तुझके बाबरी, तो बाबर ने बाबर ने जो तुझके बाबरी लिखी वो स्वयं लिखी है, ठीक है। तो बाबर ने जो तुझके बाबरी लिखी उसमें दो कलाकारों का जिक्र है, ठीक है, दो कलाकारों का जिक्र है। कौन कौन से दो कलाकारों का जिक्र है, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। जो तुझके बाबरी है जिसमें बाबर ने दो कलाकारों का जिक्र किया है, कौन कौन से हो जाएंगे, तो बिल्कुल कौन से हो जाएंगे, विहजाद और शाह मुजफ्फर हो जाएंगे, ठीक है। तुझके बाबरी में दो कलाकारों का जिक्र है, दो चित्रकारों का जिक्र है, एक तो हो जाएंगे विहजाद हो जाएंगे, दूसरे आपको मैंने क्या बताया, शाह मुजफ्फर, ठीक है, ऐसा कहा जाता है, ठीक है। तो कहा जाता है बाबर के समय में इसने कार्य किया, कहा जाता है कि विहजाद ने बाबर के समय भी कार्य किया। क्यों ऐसा क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसने खुद अपनी जो है आत्म, जो इसकी ऑटोबायोग्राफी है, ठीक है, जो तुझके बाबरी है, उसमें इसका वर्णन मिलता है। इस वजह से ऐसा कहा जाता है कि इसने बाबर के समय में भी कार्य किया, ठीक है। विहीजाद को ही हेरात शैली मैंने यहाँ पर बता ही दिया, विहीजाद विहीजाद को ही हिरात शैली का जन्मदाता कहा जाता है, ठीक है। विहीजाद को ही हिरात शैली का जन्मदाता कहा जाता है, क्लियर। और हिरात को जो है मतलब कला केंद्र किसने बनाया था, अभी मैंने आपको बताया, हेरात को कला केंद्र किसने बनाया था, ठीक है, तो किसने बनाया था, शाहरुख ने बनाया था। शाहरुख कौन था, तैमूर का पुत्र था, क्लियर। सारी चीज़ें समझ में आ रही हैं, अगर चीज़ें समझ में आ रही हैं तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। और हाँ, जितने भी आपके फ्रेंड सर्किल में जो आर्ट से रिलेटेड तैयारी कर रहे हैं तो आप उनको वीडियो को शेयर कर दिया करिए, जिससे और लोग को भी यहाँ पर हेल्प मिल सके और साथ में आ, मुझे भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिल सके कि हाँ चीज़ें अच्छी जा रही हैं, यानी कि चीज़ें लोगों को समझ में आ रही हैं, यानी कि स्टूडेंट को समझ में आ रही हैं। ओके, आगे हम बात करते हैं इसी के समय में हेरात नगर ईरानी कला का प्रमुख केंद्र बना, किसके समय में, विजात के, ठीक है। ये हो गया, ये मैंने आपको पीछे डिस्कस किया था, ठीक है। एक मिनट, हाँ, हेरात नगर जो है क्या है, देखिए इसी के समय में ही हेरात नगर ईरानी कला का प्रमुख केंद्र बना, क्लियर है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट हम बात करते हैं ईरानी शैली की ओवरऑल जो विशेषता है उसकी बात करते हैं। देखिए ईरानी शैली में मैंने थोड़ा सा आपको बताया कि ये क्या ईरानी, फारसी, मुस्लिम, ठीक है, कहाँ से स्टार्ट हुआ, कहाँ से जन्म हुआ, तो समरकंद से हो जाएगा, कहाँ से स्टार्ट हुआ यानी समरकंद हो जाएगा, ठीक है, समरकंद और हेरात हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा मैंने आपको बताया कि इसका उस मतलब उत्कृष्ट पीरियड या कह सकते हैं इसको संरक्षण किसने दिया, तो आपको मैंने बताया तैमूर वंश के शासकों ने दिया, ठीक है। फिर मैंने आपको बताया तैमूर वंश का जो, तैमूर का जो पुत्र था शाहरुख था, वो खुद एक कला प्रेमी था और बहुत ही कवि था, ठीक है, कला प्रेमी भी था और कवि भी था, जिस वजह से उसने अपने अपने मतलब दरबार में क्या है चित्रकारों और कवियों को आश्रय दिया। तो इस तरीके से ये चीज़ें हम लोगों ने पढ़ी। अब हम देखेंगे ओवरऑल यहाँ पर क्या विशेषता है। ओवरऑल मतलब देखेंगे कि पूरी अगर ईरानी शैली की बात करें तो उसमें कौन-कौन से पॉइंट आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, क्लियर। देखिए अब हम बात करते हैं, देखिए आपने अजंता शैली पढ़ी होगी, मैंने आपको अजंता पूरा टॉपिक पढ़ा रखा है, तीन चार पार्ट्स में पढ़ा रखा है, ठीक है। तो मैंने उसमें बताया था कि अजंता में मेन क्या है, रेखा प्रधान है, ठीक है, यानी कि अजंता की जो रेखाएं हैं वो क्या है, बहुत ज़्यादा उत्कृष्ट हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा मतलब आ, क्या कहते हैं, मतलब अजंता की जो रेखाएं हैं वो कैसी हैं, बिल्कुल बोलने वाली रेखाएं हैं। तो इसी तरीके से ईरानी कला पर अजंता व चीनी कला का प्रभाव पड़ा, ठीक है। तो कह सकते हैं तो अजंता पर क्या है, अगर हम बात करें, सॉरी ईरानी की अगर हम बात करें तो ईरानी कला पर अजंता व चीनी कला का प्रभाव पड़ा, ठीक है। और ईरानी जो कला है वो क्या है, ईरानी जो कला है वो क्या है, वो रेखा प्रधान है, ठीक है। कैसी है, रेखा प्रधान है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है, ठीक है, बहुत अच्छे से इसको याद रखना है, बहुत अच्छे से रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे पूछा जाए रेखा प्रधान किसकी यहाँ पर क्वालिटी हो जाएगी, तो वहाँ पर ईरानी शैली दे देंगे, राजस्थानी शैली दे देंगे, अपभ्रंश शैली दे देंगे या मुगल शैली दे देंगे। तो बिल्कुल आपको यहाँ पर क्या याद रखना है, ईरानी शैली याद रखना है। क्लियर। आगे हम बात करते हैं यहाँ पर क्या है, देखिए ये जो ये जो कला है, ईरानी कला है, ये पूरी तरीके से मुस्लिम वाली है। तो मुस्लिम में क्या है, व्यक्ति चित्र है या मानव के चित्र हैं या जिसमें जान होती, जानदार चीज़ें हैं, तो उनका चित्र बनाना क्या है, निषेध है, यानी कि उनमें इस तरीके के चित्र नहीं बना सकते हैं, ऐसा कहा जाता है। ठीक है, इसी वजह से इसमें शुरुआत में जो है व्यक्ति चित्र आपको नहीं मिलते हैं। ठीक है, स्टार्टिंग में आपको व्यक्ति चित्र नहीं मिलते हैं। व्यक्ति चित्र की अपेक्षा अलंकारिकता का अधिक यूज हुआ है। ठीक है, इसमें क्या है, अलंकारिकता का ज़्यादा यूज हुआ है व्यक्ति चित्र की अपेक्षा, यानी मानव के चित्रों की अपेक्षा अलंक अलंकारिकता का ज़्यादा यहाँ पर चित्रण मिला है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। क्यों? क्योंकि मैंने इसलिए बता दिया कि आपको ऐसे याद रखना है ना कि ये पूरी तरह की मुस्लिम है तो जाहिर सी बात है यहाँ पर व्यक्ति चित्र कम मिलेगा, लेकिन बाद में व्यक्ति चित्रण भी यहाँ पर होने लगा था। ठीक है, तो मेन आपको क्या याद रखना है, अलंकारिकता का अधिक प्रयोग हुआ है कहाँ पर, ईरानी शैली में। ओके, क्लियर हुआ। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट पॉइंट्स हमारे हैं। अब देखिए ईरानी कला में मैंने अभी बताया आपको प्रारंभ में क्या है, मानव और जीवधारियों का निषेध था, लेकिन बाद में क्या है, मतलब चित्र, बाद में क्या है, व्यक्ति चित्र होने भी लगे थे। यहाँ पर क्या है, मतलब शुरुआत की बात करें, पुरुषों को क्या है, सरों के वृक्षों के रूप में दर्शाया गया है, यानी पुरुष को कैसे बनाया गया, सरों के वृक्ष के रूप में दर्शाया गया है। ठीक है, सरों के वृक्षों के रूप में दर्शाया गया है। और महिलाओं को, स्त्रियों को, महिलाओं को या स्त्रियों को कह सकते हैं किसके लिए ऐसे दर्शाया गया, लता, यानी कि स्त्रियों की कोमलता, कोमलता, ठीक है, कोमलता को कैसे दर्शाया गया, लता के रूप में दर्शाया गया। ठीक है, तो ये दोनों ही पॉइंट आपको याद रखने हैं कि महिलाओं को लता के रूप में और पुरुषों को सरों के वृक्षों के रूप में दर्शाया गया है, किसमें, ईरानी शैली में। क्लियर। नेक्स्ट हम बात करें, लेकिन बाद में आकृतियां बनाई गई, ये मैंने आपको बता दिया। हाँ, यहाँ पर जो चेहरे बने वो कैसे, पौने दो चश्म चेहरे बने। कल मैं क्लास पढ़ा रही थी तो मैंने तब देखा नहीं था, तो उसमें एक स्टूडेंट ने पूछा था कि ये चश्म क्या होता है, तो मैं हालांकि आपको कई बार बता चुकी हूँ कि चश्म क्या होता है, यहाँ पर मैं फिर से बता देती हूँ। चश्म मीन्स होता है आँख, चश्म मीन्स क्या होता है, आँख होता है। ठीक है, तो यहाँ पर कैसे चश्मे दिखाए गए, पौने दो चश्मे, यानी कि आँख दिखाई गई, चेहरे में आँख की बात हो, यानी कि पौने दो आँख दिखाई गई हैं कहाँ पर, चेहरे पर। ठीक है, यहाँ के चित्रों में पौने दो चश्म चेहरे बने हैं। ठीक है, पौने दो चश्म चेहरे बने हैं, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हर शैली में अलग-अलग यहाँ पर चश्मे दिखाए गए हैं, आपको अलग-अलग ही आपको याद रखने हैं। क्लियर। नेक्स्ट हम बात करें, भवनों को यहाँ पर स्थापत्य की अगर बात करें, भवनों का अंकन बहुत ही सूक्ष्म और नक्काशीदार, यानी कि बहुत ही बारीकी से, बहुत ही बारीकी वाला काम यहाँ पर आपको मिलता है और नक्काशीदार, ठीक है, बारीकी नक्काशीदार यहाँ पर काम आपको मिल जाता है। और मीनार कैसी, श्वेत मीनार, ठीक है, श्वेत मतलब सफ़ेद मीनार। मीनार आपको मैंने बताया था, मीनार जैसे इस तरीके से आपने मस्जिद में देखा होगा कि बहुत लंबी मीनार बनाई जाती है, ठीक है, मस्जिद में आप देख सकते हैं, तो वहाँ पर आप मीनार देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर श्वेत मीनार वगैरह यहाँ पर आपको मिल जाता है, क्लियर। इसके अलावा यहाँ पर अब देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, नाम लिखने की, यानी कि यहाँ यहीं से जो चित्रकार हो, जैसे वैसे चित्र बनते थे तो वहाँ पर नाम वगैरह इस प्रेजेंट टाइम में तो देखते हैं, अगर जो चित्र बनाता था बनाता है तो अपना वो सिग्नेचर या साइन या नाम लिखता है कि किसने बनाया है। तो इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, तो इसकी शुरुआत कहाँ से, ईरानी शैली से ही शुरुआत हुई। चित्रकारों के नाम लिखने की जो परिपाटी है या स्टार्टिंग है कहाँ से हुई, ये ईरानी शैली से हुई। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यानी कि चित्रकार अपना पेंटिंग में नाम लिखने लगे थे, ठीक है। तो इस तरीके से चित्रकारों के नाम लिखने की परिपाटी कहाँ से शुरू हुई, तो ईरानी शैली से ही शुरू हुई, ठीक है, ईरानी शैली से ही शुरू हुई, ठीक है। इस तरीके से आपको ये याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हाशिया चित्रण, अब ये वाला ही पॉइंट आपका एग्जाम में पूछा गया था, यही वाला एग्जाम में आपका पूछा गया था, इसमें काफ़ी कंफ्यूजन क्रिएट हुआ था। वहाँ पर ऑप्शन क्या दिया होता, फारसी दिया हुआ था, ठीक है, और एक शायद आपका दिया हुआ था ऑप्शन राजपूत, ठीक है, राजपूत, और दो ऑप्शन थे तो वो तो चलो थे ही नहीं, जिसमें काफ़ी कंफ्यूजन क्रिएट हुआ। शुरुआत में तो आयोग ने क्या है इसी को सही आंसर माना था और बाद में इस पे एफ करके जो है आया था, ठीक है। तो ये जो, ये जो क्वेश्चन है ये क्या है, अब कोर्ट जा चुका है, ठीक है, इस पे आप देखिए आगे क्या होता है। लेकिन इसका सही आंसर यहाँ पर फारसी ही होगा। क्यों? क्योंकि अभी मैंने आपको बताया ईरानी शैली और फारसी शैली एक ही शैली है, ठीक है। ईरान को ही पहले फारस कहा जाता था, इसी वजह से यहाँ पर हाशिया चित्रण ईरानी शैली की ही then है। यहाँ पर काफ़ी कंफ्यूज हो रहे थे मुगल शैली पे, ठीक है। हालांकि मैं भी कंफ्यूज थी उस टाइम, क्योंकि हाँ, क्योंकि हालांकि कंफ्यूज होने का रीज़न ये था क्योंकि ईरानी शैली ही तो बाद में मुगल शैली जाती है, क्योंकि मुगल शैली में भी, मुगल शैली आपका क्या है, मुगल शैली यहाँ पर समझिए, जो मुगल शैली की अगर हम बात करें, मुगल शैली की एक बात करें तो वो क्या है, ईरानी शैली, ईरानी शैली और प्लस जो है भारतीय शैली का मिश्रण ही तो है। तो इस वजह से यहाँ पर मुगल शैली भी आंसर सही होता था, लेकिन वहाँ पर जब ऑप्शन ही नहीं था तो यहाँ पर कौन सा सही होगा, यहाँ पर फारसी ही शैली सही होगा। बिल्कुल सही आंसर अगर पूछा जाए मुगल और ईरानी में तो आपका ईरानी ही शैली आपका आंसर सही होगा, ठीक है। बस वहाँ पर ईरानी ना दे करके फारसी दे दिया गया था, इसी वजह से बहुत से स्टूडेंट यहाँ पर कंफ्यूज थे। तो आज आपका कंफ्यूजन दूर हो गया होगा, ठीक है। तो हाशिया चित्रण की परिपाटी किसकी then है, ईरानी शैली की ही then है। बिल्कुल कंफ्यूज होने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है, ठीक है। काफ़ी यहाँ पर बच्चे यहाँ पर कंफ्यूज हुए थे, तो यहाँ पर ये याद रखना है। हालांकि बाद में तो एफ लिख के आ गया, आयोग भी कंफर्म नहीं है, आयोग को भी कंफर्म नहीं है कि इसका आंसर राइट क्या होगा।
ईरानी चित्रों में सादे सपाट रंगों का प्रयोग हुआ है, ठीक है। यहाँ पर सादे सपाट रंग भरे गए हैं और यहाँ पर अमिश्रित रंगों का यूज़ हुआ है, यानी कि कलर्स को मिलाया नहीं गया है, कलर को मिक्स करके यूज़ नहीं किया गया है किसमें, ईरानी शैली में। और थोड़े से क्या कह सकते हैं, चमकीले रंग का यूज़ हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बात करी थी, यहाँ पर सादे सपाट रंग भरे गए हैं, ठीक है। इसके अलावा आगे हम बात करते हैं, यहाँ पर अमिश्रित व चमकीले रंग भरे गए हैं, कहाँ पर, ईरानी शैली में, ठीक है। अमिश्रित व चमकीले रंग भरे गए हैं। क्षितिज जो रेखा है वो क्या है, थोड़ी सी ऊपर बनाई गई है, ठीक है, थोड़ी सी ऊपर यहाँ पर बनाई गई है, कहाँ पर, ईरानी शैली में। दिन का दृश्य दिखाने के लिए, ठीक है, दिन का दृश्य दिखाने के लिए किसका यूज़ किया गया है, पीला, यानी कि दिन में क्या होता है भाई, हल्का हल्का होता है, ठीक है, लाइट कलर होता है, तो पीला और सफ़ेद कलर का यूज़ किया गया है। जबकि रात को दिखाने के लिए किसका यूज़ किया गया है, काले व नीले रंग का यूज़ किया गया है, काले व नीले रंग का यूज़ किया गया। क्लियर, बहुत इंपॉर्टेंट ये चीज़ मैं बता रही हूँ कि दिन को अगर दर्शाना था तो किसका यूज़ किया गया था, पीले और सफ़ेद का यूज़ किया गया था, ठीक है। और अगर रात को दिखाना होता था तो किसका यूज़ किया गया था, ठीक है, रात का दिखाना होता था, नाइट का दिखाना होता था तो क्या हो जाएगा, नीला और प्लस काला, इनका जो है यूज़ किया गया है, इन रंगों का यूज़ किया गया है। समझ में बात आई, आ गई होगी। नेक्स्ट बात करते हैं, चलिए नेक्स्ट चीज़ हमारी है, नेक्स्ट है लास्ट पॉइंट चल रहे हैं और बहुत ही मैंने कहा था छोटा टॉपिक है, लेकिन जितने भी मैंने पॉइंट्स लिखे ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस वजह से आपको इसको भी लर्न करना है, नोट्स बनाने हैं। हालांकि आपको पीडीएफ सेंड किया जा रहा है, पीडीएफ आपको मिल जाएगा। आज ये क्लास, आज, आज ये मैं क्लास ले रही हूँ तो कल इसका पीडीएफ मिलेगा और कल वाला पी, कल की जो क्लास का पीडीएफ आज मिल जाएगा आपको। क्लियर, मिल गया होगा आपका, पड़ गया है शायद, देख लीजिएगा। अब देखिए ईरानी कला में प्रारंभ में मानव व जीवधारियों का निषेध था, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है, ये हो गया I think, हाँ बाद में ये हो गया, ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया। जो शुरुआत में क्या है, इसमें मानव जीवधारियों का अंकन वगैरह नहीं हुआ था, लेकिन बाद में क्या है, बाद में क्या है, इनका अंकन यानी कि आकृतियों का अंकन वगैरह होने लगा था, ठीक है। तो ये चीज़ें आप पढ़ चुके हैं, मैं बता चुकी हूँ। तो इस तरीके से हम लोगों ने यहाँ पर सारी चीज़ें देख ली, सारी चीज़ें यहाँ पर हम लोगों ने देख ली। और आज की क्लास आपको कैसी लगी तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और मैं आपको बता दूं कि जो आपकी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की सीरीज़ जो है वो आप फिर से एक बार फिर से रिवीजन कर लीजिए तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि आपके पास अभी टाइम है तो आप अभी रिवीजन कर लीजिए, ठीक है। जब आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा तो आपके पास टाइम बिल्कुल नहीं बचेगा, तो इसलिए आप लोग रिवीजन करना शुरू कर दीजिए, ठीक है। आज की क्लास आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching my video. जय हिंद, जय भारत। खुश रहिए और खुशियाँ बांटते रहिए। Thank you so much.